हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, दिवाली की रात भूल कर भी ना करें ये सात काम। दोस्तों, दीपावली पर माता लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए भक्तगण अलग-अलग प्रकार की पूजा उपासना करते हैं। तो दोस्तों, ऐसे में माता लक्ष्मी प्रसन्न भी होती हैं और हमारे सारी की सारी मनोकामनाओं को पूर्ण भी करती हैं। परंतु कुछ ऐसे भी कार्य हैं जो कि दिवाली के दिन मित्रों आप लोगों को नहीं करना चाहिए, नहीं तो माता लक्ष्मी आप लोगों से क्रोधित हो सकती हैं। इसलिए आप लोगों से विनती करेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि हम आपको ऐसे सात कार्यों के बारे में बताने वाले हैं जो कि दिवाली की रात आपको नहीं करने चाहिए। दोस्तों, दिवाली पर माँ लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी की विधि विधान से पूजा की जाती है। लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए लोग कई तरह के उपाय करते हैं। सत्रह साल बाद सर्वार्थ सिद्धि योग में दिवाली पूजन किया जाएगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दिवाली के दिन शुभ मुहूर्त में ही लक्ष्मी गणेश जी की पूजन करना चाहिए। पूजा में लगाए गए दीपक में गाय के घी गाय के घी का दीपक होना चाहिए। और जानिए आप लोगों को दिवाली के दिन कुछ ऐसे भी कार्य हैं जो कि नहीं करने चाहिए। दिवाली के दिन लक्ष्मी पूजन की तैयारी सूर्योदय से पहले ही स्नान आदि से निर्मित होकर कर लेनी चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से शुभता की प्राप्ति होती है। पूजा से पहले घर की अच्छी तरह साफ सफाई करनी चाहिए। घर को फूल, फल, आम के पत्तों को और रंगोली आदि से सजाना चाहिए। कहा जाता है ऐसा करने से घर में बरकत होती है। दिवाली पूजन में गाय के घी का इस्तेमाल करना चाहिए। मान्यता है ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा बरसती रहती है। घर में प्रवेश द्वार के दोनों कोनों पर दीपक जलाना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। लक्ष्मी पूजन के गणेश लक्ष्मी पूजन के दौरान लाल वस्त्रों को धारण करना बहुत ही शुभ होता है। घर के प्रवेश द्वार पर आप कभी भी गंदगी दिवाली की रात न करें। कहते हैं वरना लक्ष्मी जी घर में आगमन नहीं करती हैं। दिवाली के दिन किसी को तोहफे में चमड़े की बनी चीजों को नहीं देना चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जी नाराज होती हैं। पूजा में सफेद फूल के सफेद रंग के पुष्प का प्रयोग करना चाहिए। हो सके तो कमल का फूल इस्तेमाल करना चाहिए। कहते हैं कि माँ लक्ष्मी जी को कमल का पुष्प अत्यधिक प्रिय होता है। दिवाली के दिन किसी भी गरीब या जरूरतमंद को दरवाजे से खाली हाथ नहीं लौटाना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से घर में माँ लक्ष्मी का अपमान होता है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों भी ऐसा करते हैं तो आप संभल जाइए और आप इस प्रकार से पूजा उपासना करिए, आपका दिन बेहतर बने। इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन बेहतर हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।